एक लेडी जीज भी सीटी में जाती है वहाँ के आदमियों के साथ उसका अफेर हो जाता है अब वो एक न्यूव सीटी में है तो क्या हमारी मैं क्यारेक्टर मेक का हजबन उसे बच पाएगा उसके यहाँ आने के बीचे इरादे क्या थे यह हम आज के अमारे मुवी स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होते हैं और हम कुछ अमिर और थो को नहीं पास कोई फैसे नहीं थे व उसके पास आए ऌर बात उससे समझ में आ वो उसे कोई भी बिल नहीं मानता आरलेन बाहर जा रही थी तो अलग वेटर उसके लिए बिल लेकर आया उसे पैसो के बहुत ही कमी आ के थी तो अपने जेवर वेगरा सब को सेल करकर इस सिट्टी उसे छोड़नी पड़ती है उस शिप लेकर अब इटली पहुचिए वाह की निस्पेपर में उसे एक बहुत ही अमीर आदमी के बारे में पता चला पर वो मैरिट था पर इस बात से आरलेन को कोई भी फरक पढ़ने नहीं वाला था अगली जिन में हम उस अमीर आदमी रॉबर्ट और उसके वाइब में को देखते हैं यह दोनों शॉपिंग करने के लिए आये थे पर रॉबर्ट ज़रा बीजी हो जाता है तुने पहचानने वाले लेड़ी एक शॉप में में को लेकर गी यहाँ पर डारलेन नाम का आदमी में को फर्स टाइम देखता है और शो बहुत ही अच्छी लगी थी वो तुरूंद उसकी पास आकर उसके साथ फ्लर्ट करने लग गया कहता है कि मैं मेरी सिस्टर के लिए भी गलो लेना चाहता हो तुमारे हाथ भी उसी की तरह है तो क्या मेरी लो आपको पहना सकताह। मेरी किस बात के लिए मान की ठोड़ी-दरी मैं मेरी के घजबन को लेकर वो लेडी फिर से वापस आतिया उसने उसे कहा कि इसके साथ भी फ्लर्ट करना स्टार्ट मत कर दो एक्चल में डारलीन हर एक लड़की के साथ फ्लर्ट करता था वो मिडलेश था पर अब भी उसके शादी हुई नहीं थी डारलीन का मानना है था कि अभी भी उस सचे प्यार को ढूंड रहा है रॉबर्ट और मेग अभी अभी सिटी में मूव हो रहे थे तो अलग-अलग जगा देख रहे थे उन्हें एक पैलेस पसना तो रॉबर्ट ने मेग के लिए बाई कर लिया यह सब देखकर वो बहुत ही खुश थी डारलिन और रॉबर्ट यह अपने बिजनेस में एक साथ काम करने लग गया तो इस वोचे से फ्रेंड बन गई थे इस टाइप की सिटी थी कि जहाँ बर हर एक चीज को लेकर कौसीव होती थी सारे रिज्ट लोग एक दुसरे को जानते थे एक रात पार्टी में मेग को अकिला देख डारलिन उसके पास आ गया उसने उसे ट्रिंक के लिए पुछा तो मेग उसे मना कर दिया क्याती कि मेरी फैमिले में कोई भी ड्रिंक नहीं करता वो अपने बच्पन के बारे में बताने लग गए तो जब वो बहुत ही चोटी थी तब उसकी मदर की डेथ हो गई थी बाद में उसके फादर भी गुजर गए तो फादर की सिस्टर ने उसे चोटे से बढ़ा किया था अपने मदर की एक बहुत ही पुरानी फोटो ही में के पास है जिसमें भी आप कुछ भी सही से देख नहीं पाते है डारलेन ने मदर की फोटो देखकर का कि तुम इतनी प्यूटिफुल हो तो मुझे लगाई था कि तुमारी मदर भी बहुत ही प्यूटिफुल हो की इस तरीके का डारलेन का फ्लर्ट करना मेंक को अच्छा नहीं लगता डारलेन ने का कि मैं सिर्फ तुमारा फ्रेंट बनना चाहता हूँ इन सब चीज़ों से मेरा कोई भी गलत मतलब नहीं है मेकब अट्टे अब पास आ रहा था तो उसके लिए किफ्ट लेने के लिए रॉबर्ट एक जुलरी शॉप में आता है वहाँ पर अर्लिन भी थी वो रॉबर्ट से कहती है कि वाइफ के लिए कभी भी जुलरी पाई मत करना उसलागे का यह शायद तुमारा किसी और के साथ अफेर चल रहा है और दूसरी लड़की को भी तुम शुलरी किफ्ट करते हो तुमें उसे कुछ स्पेशल देना चाहिए एक हैंड फैन उसे बहुत ही अच्छा लगा था तो उसे हो सजेस्ट करती है शॉप कीपर ने रॉबर्ट से कहा कि मैं सेल नहीं करना चाहता और रॉबर्ट को इतना चाह लगा था तो बहुत ही जादा पैसे देखकर उसे पाई कर लेता है घर जाते हो एक रॉबर्ट ने अर्लेन को अपनी काड़ी में लिफ्ट दे दी इस सारी चीज़े उनके फ्रेंड्स देख रहे थे उनने लगने लगया कि शायद अर्लेन और रॉबर्ट में अफेर चल रहा है इस सब में डार्लेन भी था अपने बड़े गिफ्ट को लेकर में बहुत ही जादा एक्साइटेट थी एक दिन शॉपिंग करते हुए अर्लेन से उसकी मुलाकात हुई अर्लेन एक ड्रेस डाय करे थी और उसे पुछती है कि कैसे देख रहा है मेंग ने कहा कि ये ड्रेस जरा चोटी है अर्लेन ने कहा कि आदमियों को ये सब भी पसंद आता है मेंग ने कहा कि मैं मेरे हस्बंड को जानती हूँ उसे ये सब पसंद नहीं आता नेक से नम देखते हैं कि रॉबर्ट की फ्रेंड उस पर नज़र रखने लागए थे आज कल वो सबसे छुपते छुपा थे आरलीन के घर पर जाने लागए था उसके पीट भी जो बहुत ही बुरी बुरी चीज़े बोला करते थे एक दिन मेक और रॉबर्ट को लंच पर ले जाने के लिए डारलीन पहुच जाता है अजानक से रॉबर्ट को आरलीन का कॉल आ किया गहता है तुम्हें इस तरीके से घर पर कॉल नहीं करना चाहिए वो अभी क्यावे उससे मिलना चाहती थी मेक और डारलीन के साथ अपना लंच का प्रोग्राम उसे कैंसर करना पड़ता है उसने कहा कि तुम दोनों लंच के लिए चले जाओ आसपास घुमते हो डारलीन ने रॉबर्ट की चेक दीखे और उसमें आरलीन के नाम पर उसने कुछ पैसे किये हुए थे इन चेक्स की वज़े से उनका अफिर कंफोम हो जाता है इस सिटी के और एक अमेर आदमी जिसका नाम था टपी उसके साथ भी आरलीन का मिलना जूलना होने लग गया था एक दिन उनके फ्रेंज डिसकस करते हुए गया थे कहीं भी नहीं मिलेगा रॉबर्ट अरलीन के पास पहुचा तो अर्लीन के सरवंट भी उसका बहुत ही मजाग उड़ाते हैं क्यों नहीं उनके अफिर के बार में पता था थोड़ी दिर में रॉबर्ट कहता है कि में सिर्फ लंज के लिए गई है मैं लेट हो गया तो शायद उसे शक चला जाएगा वो अरलीन को कुछ पैसे देख कर जाता है अरलीन ने पूछा तुम दोनों मिले कैसे थे क्या तुम उसे प्यार करते हो रॉबर्ट ने कहा कि मैं उससे बहुत प्य नेक्सिन में सब लोग ओपेरा देखने के लिए गए हुए थे आरलेन और टपी को एक साथ बात करता देख उसके बारे में वो गॉसिप करने लग गया है वो किस तरीकी के और थे यह सब वो बात कर रहे थे तो इसमें मेग भी बहुत ही इंटरस्टेड हो जाती है एक पी से कहा कि हम दोनों को कहीं और जाना चाहिए तो टवी भी इस बात के लिए बान जाता है टपी को आरलेन के बारे में पता था कि उसका पास्ट उतना अच्छा नहीं है परो जैसी है वैसे उसे एक्सेप्ट करने के लिए रेड़ी था टिबी के भी दो तीन में का मोड अच्छा करने के लिए उसका बट्टे गिफों उसे पहले ही देता है में को बहुत ही पसंद आया आरलेन टपी को अपने घर पर लेकर आई थी उसे लगता है कि ये दोनों एक दूसरे को समझ बात है तो टपी ने कहा शायद मुझे तुमसे शादी करने चाहिए आरलेन कहती कि मेरी कोई भी शादी ठीकी नहीं है स्लोली स्लोली प्यार कम होता जाता है और आप स्टक महसुस करते हो टपी ने कहा कि शायद तुम राइट परसन से कभी मिली नहीं इसी वज़स तुम्हें ये सब लगता है आरलेन कहती कि सब गलती शायद मेरी ही थी टपी डारलिन उसके लिए बहुत expensive gift लेकर आता है मेग ने कहा कि मैं accept नहीं कर सकती लोगों को अगर पता चला तुने लगेगा कि हम दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो चल रहा है डारलिन कहता है कि मुझे इस सब चीजों से फरक नहीं पड़ता हम दोना एक दूसरे के बहुत अच्छे friends है अगर तुमें कवे भी किसी भी सहारे की जरूत पड़े तो हमेशा में तुम्हें support करूँगा party में Robert का एक employee आया हुआ था जिसकी payment बाकी थी उसकी payment करने के लिए Meg Robert के office में चलीगी वो एक चेक लिखती है पर इसमें उसे पता चला कि Robert ने Arlen के नाम पर बहुत सारे पेशों के चेक्स लिखे है उसे भी लगने लग गया कि Robert और Arlen के बीच में अफेर चल रहा है इस बात से वो बहुत ही जादा upset हो जाती है अपने एक friend को बात बदा दिये तो friend ने कहा कि Arlen उसी type की है हर ये आदमी को फसा देती है मैं एक कोच्चा फिल कराने के लिए उसे और शॉपिंग पे लेकर गई पैरलल में आज Robert टपी के साथ गेम खेल रहा था टपी ने कहा कि मैं और Arlen एक दूसरे को बहुत ये अच्छी तरीके से समझते है से देने के लिए मैं रेडी हूँ पर तुम्हें अभी क्या भी सिटी को छोड़ कर जाना पड़ेगा आरले ने कहा कि मुझे मेक से बात करनी है मैं उसकी मदर हूँ और उसे छोड़ कर क्यों चली गई थी ये सब चीज़े मुझे उसे एक्स्प्लेइन करनी है रॉबर्ट कहता है कि इन सब चीजों की वज़े से वो डिस्टब हो जाएगी वो खुश है और उसे इस सब की जरुवत नहीं है इसे एक बात को लेकर आरले रॉबर्ट को ब्लैक मेल कर रही थी इसी वज़े से रॉबर्ट न पर मेंग अंदर बहुत ही ज़ादा आफसेट थी उसे दो लगता है कि आरलेन और रॉबर्ट के वेश में आफेर है गुस्से में जिस तरीकी की ट्रेस आरलेन की थी उसी टाइप की ट्रेस उसने पाई कर ली थी और उस सब के सामने आ जा दिया रॉबर्ट उसे लेकर जा तो उसे कहते हैं मुझे तुम्हारे और आर्लेन के बारे में पता चल गया आज तुम उझे कुछ भी बोलने की जुर्ट मत करना सुप करना मैं भी tenían लोगों छोका पर उसको भी जादा узна ne नहीं को लगता है कि उसकी साथ अफेर कंटीनू करना चाहिए में रॉबर्ट को छोड़ने से डरती है तो अगर वो तुमसे शादी कर लेता तो सब कुछ ठीक हो जाएगा पार्टी में टबी के फ्रेंड्स उसे समझा रहे थे कि आरलेन के साथ उसके रिलेशन्शिप उसे कंटिनू नहीं करने जाई है टबी ने कहा कि अब मैं ओल्ड हो चुकाओ उसे फिर से कोई भी मिलने नहीं वाली और आरलेन बहुत ही ब्यूटिफुल है फ्रेंड्स ने कहा कि वो सिर्फ तुमारे पैसो के लिए तुमारे साथ है टबी ने कहा कि अगर वो ब्यूटिफुल नहीं होती तो मैं भी उसे कोई भी भाव नहीं देता उसे रिलेशन्शिप एक बिजनेस की तरह लगती है पर फिर भी आरलेन से वो बहुत प्यार करता था मैं डिस्टब होकर बहुत ही ज़्यादा ट्रिंक कर दिया रॉबर्ट ने उसे रोकने की कुशिश की और उसे कोई भी बात तो नहीं मानती मैं एक को अपसे टेक डारलेन उसके पास पहुच जाता है उसने कहा कि आरलेन बहुत बुड़ी है तुम बहुत ही ज़ाता प्यूटिफुल हो उसके पास आकर उसे किस कर लेता है डिस्टब होकर में एक बाहर आगे डारलेन ने कहा कि रॉबर्ट ने तुम पर चीट किया अब तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए में तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ मेरेश चिप में हम दुनिया की किसी भी कोने में जा सकते है रॉबर्ट मेक को ढूंटे ढूंटे बाहर आ गया था तो छुप जाती है मोके का फायदा उठा कर टबी पार्टी में आरलेन के पास आया उसे मेरेश के लिए प्रपोस कर देता है आरलेन भी उसका मजा के लिए थी कि सिर्फ पैसों के लिए उसके साथ वो शादी कर रहे है और इसके बाद इसके लिए उमान जाती है रॉबर्ट आरलेन को पार्टी में देखकर और और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया था उसे और पैसे देता है और जल्दी से जल्दी निकल जाने के लिए कहता है आरलेन ने कहा कि मैं डारेक्ली जाकर मेग से बात कर सकती हूँ उसे समझा सकती हूँ कि मैं और टप अब शादी करने वाले है इन दोनों का बात करना है मेग ने बाहर से देख लिया तो और भी ज़्यादा वो गुस्सा हो के अरलेन अब यहाद से निकल रही थी तो फाइनली मेग से वो बात करने के लिया आई मेग के रूम का दरवाजा खुला था उसने रॉबर्ट के लिए एक चिट्टी छोड़ी थी जिसमें लिखा था कि हमेशा के लिए उसे छोड़ कर जा रही है मेग को ढूनते वे रॉबर्ट भी उपर आ रहा था तो अरलेन ने उसके रूम का दरवाजा बन कर दिया रॉबर्ट को लगता है कि मैं गुसा है इसी वज़े से दरवाजा खोल ने रही उसे कहता है कि अरलेन और मेरे बीच में कुछ भी नहीं है वो तो बहुत ही जादा बूड़ी है और दिखने भी में इतने अच्छी नहीं है रॉबर्ट के जाने के बाद अरलीन टभी के पास आई और उसे कहती कि रॉबर्ट को आज रात घर के बाहरी रखो टभी ने पूछा कि ऐसा क्यों अरलीन कहती कि अगर तुम उसे शादी करना चाहते हो तो बहुत सारे सवाल तुम्हें नहीं पूछने पड़ेंगे बहुत बार तो मेरे क्वेश्चन के मुझे ही आंसर पता नहीं होते है तबी भी ये बात मान जाता है एक्च्छल में में एक डार्लिंग के बोट पर आ गई थी उसी के साथ हो भाग जाने वाली थी उसे समझाने के लिए बोट पर अर्लिंग आ जाती है वो कहती कि तुम्हें अपने हस्बंड के पास वापस जाना चाहिए हम दोनों की बीच में कुछ भी आफेर नहीं चल रहा मैं उसके एक रिलेटिव हूँ और उसी वज़े से वो मुझे पैसे दे रहा था तुम्हारा अजवन तुमसे बहुत ही प्यार करता है मैं एक उस पर जादा बिलिव नहीं करती तो अर्लिंग ने कहा कि अगर तुम इस तरीके से चली जाओगी तुम्हारी लाइब बहुती बत्तर बन जाएगी लोग हमेशा तुम्हारे बारे में बाते करते रहेंगे तुम अभी रिग्रेट नहीं करोगी पर 20-30 साल में तुम्हें बहुती बुरा लगीगा इस तरीके से तुम्हें नहीं जाना चाहिए मेग भी इस बात को समझ रही थी तबी टपी रॉबर्ट और डार्लीन को लेकर वहाँ पर बोज गया यह सब मिलकर अर्लीन के बारे में बात करने लगे वो फिर से टपी को समझाने की कोशिश कर रहे थे टपी कहता है कि मैं उससे बहुत ही प्यार करता हूँ और मैं अपना माइंड चेंज नहीं करने वाला यहाँ पर एक आदमी को रॉबर्ट ने मेग को जो हैंड फैन दिया था यह मिल जाता है रॉबर्ट कन्फ्यूस हो गया कि मेग का फैन यहाँ पर आया कैसे अगर उसे बता चलता कि मेग यहाँ पर है तो उसका मैरेज हमेशा के लिए ठूट जाता अर्लीन उसे बचाने के लिए नीचे से उपर आ जाती है यह बोड डार्लीन की थी तो टबी को लगता है कि अर्लीन और डार्लीन इन दोनों में अफैर चल रहा है वो गुस्से में वहाँ से चला गया सुबा होने पर रॉबर्ट घर पर आया तो में गुसे घर पर ही मिलती है इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया था बातो बातों में मेक को पता चला कि टबी ने अरलीन से बिरिक अप कर लिया है उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लगता है आज लास्ट टाइम अरलीन मेक से मिलने के लिए आई हुई थी रॉबर्ट ने अरलीन से बात कि कहा कि अगर तुम सचमुश में मेक से प्यार कर दिया तो इस तरीके से उसे छोड़ कर नहीं जाती अरलीन ने कहा कि जिस तरीके का मेरा मैरेश था उसमें मेरे पास कोई भी आप्शन नहीं था उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है पर तब मेक वहाँ पर आके मेक ने कहा कि मेरी वज़े से तुमारा मैरेश तूट गया मैं रॉबर्ट को सब कुछ सच सच बता दूँगी अरलीन कहती कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करना तुम दोने एक दूसरे से प्यार करते हो यही तुमारे लिएक सच है उसे प्रॉमिस करने के लिए कहती है मेक ने कहा कि मैं मेरी मदर की प्रॉमिस लेती हो मेरी मदर मेरी garden angel है वो हमेशा मेरा खैल रखती है ये बात सुनने के बाद Arlin यहां से जाने लगके Robert ने कहा कि तुमने उसे कुछ बताया क्यों नहीं Arlin ने कहा कि Meg अपनी मदर को भगवान समान मानती है उसकी इस फ्यद को मैं destraw नहीं करना चाहती है जाते जाते रोबर्ट ने जो भी पैसे अरलिन को दिये थे, इस सब कुछ वो रिटन करकर जाती है, मेग और रोबर्ट के विश्च में सब कुछ ठीक हो गया था, अरलिन जब प्लेन में बेटी, तो टबी उसका वेट कर रहा था, टबी कहता है कि मेग ने मुझे सब कुछ ब बताया तो मेंग ने सब को जोट बोला था उसका मैरेज बजाने के लिए उसने उसे हेल्प कर दी अर्लीन के साथ बहुत ही खुश था और अर्लीन को भी पसंद आया था अब एक अलग कंट्री में जाकर फिर से अपनी लाइफ कंटीनू करेंगे इसी के साथ मुवी एंड हो अगर आपको एकस्प्रेंशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल अटोवेशन आइकों ने मत भूलेएगा हम वीर से मिलेंगे और एक ने मुव के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये